हेलो डॉक्टर्स, प्लीज़ आप अपने बिजी शेड्यूल में से पाँच मिनट निकाल के इस वीडियो को लास्ट तक देखना। आज बहुत सारे यूज़फुल इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए। सबसे पहला तो ये, मैंने कई दिन पहले कहा था कि MCC all India quota counselling procedure twentieth September से शुरू होने वाला है और आज ये इन्फॉर्मेशन एमसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आ गया है। आज से काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट हो गई है, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। दोस्तों दोस्तों मैंने ये भी कहा था कि एमसीसी अपने काउंसलिंग प्रोसीजर में डिले क्यों कर रहा है। उसके लिए मैंने आपको कहा था कि ये ट्वेंटी सितंबर सुप्रीम कोर्ट हियरिंग का वेट कर रहे हैं। जैसे ही सुप्रीम कोर्ट हियरिंग कंप्लीट हुई, तुरंत एमसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पे ये नोटिस आ जाता है। दोस्तों दोस्तों एक और नोटिस आया है एमसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पे। जिन स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया था NEET PG 2023 Counselling में, स्ट्रे वैकेंसी राउंड में और स्पेशल स्ट्रे वैकेंसी राउंड में, और उनको सीट अलॉट हो गया था, बट उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट को डी बार कर दिया गया है NEET PG 2024 Counselling के लिए। ये ऑफिशियल नोटिस आप एमसीसी की वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं। दोस्तों दोस्तों इस चैनल पे counselling related full assistance, full information आपको प्रोवाइड की जाएगी। डीएनबी में कहाँ पे कितनी सीटें हैं, किस प्रोग्राम में कितनी सीट हैं, किस ब्रांच में कितनी सीट हैं, ये सब इन्फॉर्मेशन, एमडीएमएस किस ब्रांच में कितनी सीट हैं, कहाँ पे कितनी सीट है, पूरा इन्फॉर्मेशन और पूरी काउंसलिंग रिलेटेड असिस्टेंस यहाँ पे टाइम टू टाइम आपको प्रोवाइड करता रहूँगा। दोस्तों आज के वीडियो में हम डिटेल बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट हियरिंग के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम काउंसलिंग से रिलेटेड डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों बात करते हैं आज सुप्रीम कोर्ट में आखिर क्या हुआ। शुरू करते हैं थोड़ा पहले से, थोड़ा एक हमें आइडिया हो जाए कि हम किस ट्रैक पे चल रहे हैं, पहले क्या था सिचुएशन और आज क्या है। थर्टीन सितंबर को, तो थर्टीन सितंबर को सबसे पहले जब स्टूडेंट का petition NEET PG 2024 Result controversy को लेकर एक्सेप्ट होता है, तो पिटिशनर्स की जो मेन डिमांड थी, these are release answer key, release paper, release response sheet and also release pre and post normalised score, and they have issue about score card marks. Means there was mismatching, student feel mismatching between their expected score and their original scores in scorecard. तो दोस्तों ये थे शुरू के डिमांड।
इन डिमांड को देखते हुए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने नोटिस सर्व किया था एनबीईएमएस को कि स्टूडेंट की इन डिमांड के बारे में आपका क्या कहना है। रिप्लाई में एनबीईएमएस ने क्या कहा हमें पता नहीं। एनबीईएमएस का सुप्रीम कोर्ट में क्या रिप्लाई था ये डिस्क्लोज नहीं किया गया है दोस्तों। अब मुझे नहीं पता एनबीईएमएस ने इन ग्रीवेंसेस के रिगार्डिंग क्या रिप्लाई दिया है सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को। अब बात करते हैं ट्वेंटियथ सितंबर यानी आज की हियरिंग के बारे में। पीछे का बैकग्राउंड आपको ध्यान है क्या डिमांड थी। पेटिशनर एडवोकेट ने आज क्या अपनी दलील रखी। शी क्रिटिसाइज्ड नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस। उन्होंने कहा कि नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस सही नहीं है, स्टूडेंट को नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस के बारे में एग्जाम से दो से तीन दिन पहले इन्फॉर्म किया गया। उन्होंने कहा it was just like a knee jerk reaction और like a knee jerk reflex means sudden response. उन्होंने कहा कि there is lack of regulation to conduct this examination and everything is based on information bulletin, और इस इंफॉर्मेशन बुलेटिन को एनबीईएमएस जब चाहे तब बदल लेता है। यानी तीन चीज़ों को लेके एनबीईएमएस को क्रिटिसाइज किया गया नॉर्मलाइजेशन के बारे में कि नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस आपका सही नहीं है और इमीडिएट आपने स्टूडेंट को दो तीन दिन पहले ही नॉर्मलाइजेशन प्रोसीजर के बारे में एक्सप्लेन किया, लैक ऑफ रेगुलेशन को भी क्रिटिसाइज किया। अब दोस्तों मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं बात अपने मुद्दे से भटक गई है। बात थी हमारी मेन क्या, एग्जाम ट्रांसपेरेंसी को लेकर, क्योंकि एग्जाम ट्रांसपेरेंसी वाला जो पॉइंट है वो ज़्यादा विनेबल है। अगर हम बार-बार आंसर की को, ऑफिशियल पेपर को रिलीज करने की, रिस्पॉन्स शीट को रिलीज करने की बात करें तो उस चीज़ में ज़्यादा दम है, वो चीज़ ज़्यादा विनेबल है, क्योंकि नहीं तो हर एक इन क्वेश्चंस का आंसर एनबीईएमएस आसानी से चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को दे देंगे और chief justice of India convince भी हो जाएंगे। Anyway, chief justice of India ने इस चीज़ को कैसे इंटरप्रेट किया? उन्होंने एनबीई काउंसिल से पूछा why exam pattern modified three days before exam. Exam pattern, यहां पे बात क्या कही गई थी कि तीन दिन पहले नॉर्मलाइजेशन प्रोसीजर के बारे में बताया गया है स्टूडेंट को, but chief justice of India ने कैसे इंटरप्रेट किया इसको? इंटरप्रेट किया कि एग्जाम पैटर्न तीन दिन पहले क्यों मॉडिफाई किया गया। हालांकि एग्जाम पैटर्न के बारे में तो एनबीईएमएस ने सिक्स्थ जुलाई को बता दिया था, नाइन्थ अगस्त को एनबीईएमएस ने बताया था नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस के बारे में। एग्जाम दो शिफ्ट में होना है, ये बात तो कब बता दी थी? सिक्स्थ ऑफ जुलाई को, राइट, ओके। फिर एक और क्वेश्चन पूछा गया, why there is no regulation regarding conducting this exam, and chief justice of India नाराज भी हुए और उन्होंने कहा it is very unusual and student will melt down from such kind of sudden decision like change in paper pattern. But paper pattern change नहीं हुआ था, क्या चेंज हुआ था? नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस के बारे में इंफॉर्म किया गया था। एनबीई काउंसिल ने तुरंत इमीडिएट रिप्लाई किया that there is no unusual. Chief justice of India ने डिटेल रिस्पॉन्स मांगा है ट्वेंटियथ, ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ सितंबर तक फ्रॉम यूनियन गवर्नमेंट और फ्रॉम एनबीई। दोस्तों ये आज हुआ है, तो जहां तक मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं हम अपने मुद्दे से थोड़ा भटक रहे हैं, पहली बात, और कहीं ना कहीं यहां पे तालमेल की कमी हुई है। जो ये कहना चाह रहे थे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने उससे थोड़ा हट के इंटरप्रेट किया है। अब बात आती है now what we should do, हमें क्या करना चाहिए। जो मुझे लगता है एनबीई का रिप्लाई क्या होगा, एनबीई का रिप्लाई क्या होगा? एनबीई कहेगा कि पेपर टू शिफ्ट में होना था, ये हमने सिक्स्थ ऑफ जुलाई को ही बता दिया था। It means this was not a sudden response, this was not a sudden reaction. हाँ, नाइन्थ ऑफ अगस्त को हमने बताया था नॉर्मलाइजेशन प्रोसीजर के बारे में। क्यों? क्योंकि टू शिफ्ट को लेकर सोशल मीडिया पे काफी हंगामा हो गया था, इसलिए स्टूडेंट को कन्विंस करने के लिए हमने नाइन्थ ऑफ अगस्त को नॉर्मलाइजेशन प्रोसीजर एक्सप्लेन किया था। ऐसा मुझे लग रहा है कि एनबीई का रिप्लाई होगा ट्वेंटी सेवंथ सितंबर को। यूजुअली मेरे अजम्पशन सही होते हैं। Now what we should do, पहला we should participate in counselling. जो कुछ भी है रियलिटी को तो एक्सेप्ट करना पड़ेगा। जो भी हम आ, ना तो जुडिशरी को क्रिटिसाइज कर सकते और ना हम कहीं ना कहीं सेंट्रल गवर्नमेंट को ज़्यादा क्रिटिसाइज कर सकते। हाँ ठीक है, कमियां हैं, बट हमें मूव ऑन तो करना पड़ेगा। सो Counselling में दोस्तों आप पार्टिसिपेट कीजिए, साथ में आपका जो मेन कोज है उसके लिए फाइट कीजिए, मींस एग्जाम ट्रांसपेरेंसी के लिए फाइट कीजिए। कम से कम फ्यूचर में तो एग्जाम ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज हो। यानी एनबीई को अपनी एग्जामिनेशन में रूल बनाना चाहिए कि वो एग्जाम दो शिफ्ट नहीं एक, एक शिफ्ट में करेंगे, क्वेश्चन पेपर रिलीज करेंगे, आंसर की रिलीज करेंगे और रिस्पॉन्स शीट रिलीज करेंगे। इन चार चीजों के लिए आप अभी फाइट करेंगे तो हो सकता है आज के या अब के एग्जाम में बेनिफिट ना हो, बट फ्यूचर के एग्जामिनेशन 2025 में, 2026 में आने वाले स्टूडेंट को बेनिफिट हो जाए। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कमेंट करके बताएं। Thank you very much.